तो आपका Edu Teria का ये करंट अफेयर्स है। हम लोग किस चैप्टर में पहुंच गए, टॉपिक नंबर कितना हमारा ये टॉपिक 31, ठीक है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी।
Thirty one.
चलिए शुरुआत करते हैं। चंद्रयान तीन को लेकर सबसे पहला क्वेश्चन है और इसको हम लोगों ने साइंस एंड टेक में पढ़ा भी है। तो चंद्रयान तीन भारत का एक महत्वाकांक्षी चंद्र मिशन है जिसका उद्देश्य है चंद्रमा की संरचना को बेहद ढंग से समझने और उसके विज्ञान को अभ्यास में लाने के लिए चंद्रमा की सतह पर उपलब्ध रासायनिक, प्राकृतिक तत्वों, मिट्टी, पानी आदि पर वैज्ञानिक प्रयोग करना, ठीक है। और किस रॉकेट से लॉन्च किया गया, वहां पर भी मैंने कई बार बोला था, इसका नाम ध्यान में रखने के लिए पूरा पूरा बताइए, क्या नाम है रॉकेट का नाम, नेम द रॉकेट, क्या है नाम रॉकेट का, बिल्कुल ठीक है।
L B M three L B M three mark three sorry mark four.
तो L B M three की बात करेंगे, ठीक है, ध्यान में रखना, ठीक है, मार्क फोर, ठीक है, L B M three mark four है, ठीक है। कितने तारीख को लॉन्च किया गया क्या बताएंगे? चंद्रयान से एक प्रश्न मुझे लगता आएगा, ठीक है, तारीख बताइए, ठीक है, चौदह जुलाई 2023 को लॉन्च किया।
चौदह जुलाई दो हजार तेईस को लॉन्च था।
बोलने का और माइक बंद कीजिए, क्या नाम है राव साहब, आपका माइक क्यों करता है। और किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया तो क्या बताएंगे? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया, ठीक है। चंद्रयान तीन की बात करेंगे तो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास उस क्रेटर का नाम बताइए जहां पे इसने लैंड किया। क्रेटर का नाम क्या है तो क्या बताएंगे?
मंजूर।
मैंजिनियस यू, क्या नाम है इसका? मैंजिनियस यू, ठीक है, ये क्रेटर का नाम है, ठीक है। कितने दिनों की यात्रा के बाद चंद्रयान थ्री जो था अपने जो इनका जो लक्ष्य जो था उस लक्ष्य पे मतलब पहुंच गया, कितने दिनों की यात्रा के बाद?
चालीस दिन।
तो चालीस दिनों की यात्रा के बाद, ठीक है। कितने तारीख को पहुंचा?
तेईस अगस्त दो हजार तेईस को।
बिल्कुल तेईस अगस्त 2023 को पहुंचा। जिस समय भारतीय समय अनुसार अगर बात करेंगे तो यहाँ पे हो रहा था जीरो सौ सॉरी छह बज के जीरो फोर मिनट, ठीक है, छह बज के जीरो चार मिनट हो रहा था सफलतापूर्वक लैंडिंग की, ठीक है।
जीरो चार।
अगर बात करेंगे जिस समय ये मिशन चल रहा था, इस मिशन को पूरा करने में अगर बात करें इसरो के अध्यक्ष का नाम की बात अगर पूछा जाए तो क्या बताएंगे? एस सोमनाथ जो थे इसरो का अध्यक्ष थे, ठीक है। चंद्रयान थ्री के प्रोजेक्ट डायरेक्टर का नाम ध्यान रखें पी वीर मुथुवेल, क्या नाम था? वीर मुथुवेल साहब की बात करेंगे, प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे। मिशन डायरेक्टर कौन था तो क्या बताएंगे?
मोहन कुमार।
मोहन कुमार। मॉड्यूल के बारे में मैंने बताया, तीन मॉड्यूल थे। एक मॉड्यूल का नाम क्या है? Propulsion Propulsion module, lander module और साथ में रोवर मॉड्यूल था, ठीक है।
Propulsion module. Rover module.
प्रोपल्सन मॉड्यूल का काम क्या होता है? तो यह लैंडर और रोवर को चंद्र कक्षा में 100 किलोमीटर तक ले जाएगा, ठीक है, मतलब लैंडर को भी ले जाएगा, रोवर को भी ले जाएगा। और इसमें एक विशेष यंत्र लगा जो रहता है उसको सेप बोलते हैं, और सेप का फुल फॉर्म क्या होता है? Spectro polarimetry of habitable planetary earth होता है, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है, जो चंद्र कक्षा को पृथ्वी का ध्रुवीय माप के साथ साथ महत्वपूर्ण अध्ययन भी करेगा, ठीक है। अब चंद्रयान थ्री का लैंडर का नाम क्या था तो क्या बताएंगे?
विक्रम था, ठीक है। और रोवर का नाम क्या था तो क्या बताएंगे? रोवर का नाम प्रज्ञान था, ठीक है।
प्रज्ञान।
रोवर में कितने पहिए थे तो क्या बताएंगे? कितने पहिए थे?
छः छः
छः
छह पहिए थे, ठीक है। विक्रम में, विक्रम जो लैंडर जो था उसमें कितने पेलोड थे तो क्या बताएंगे?
चार।
चार।
चार payload. Rambha, C H S T, क्या पढ़ेंगे इसको? इलिसा और लारा, एल एरा, ठीक है। इस सबका ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चार पेलोड लगे थे, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। प्रज्ञान रोवर पर दो payload laser induced breakdown spectroscope और अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर लगे, जिनका उद्देश्य क्या है? लैंडिंग स्थल के आसपास मौलिक संरचना क्या करना, प्राप्त करना, ठीक है। रोवर प्रज्ञान लैंडर विक्रम के साथ कम्युनिकेशन करेगा, ठीक है। रोवर प्रज्ञान क्या करेगा? तो विक्रम जो लैंडर जो है उनके साथ क्या करेगा? कम्युनिकेट करेगा, ये आपको ध्यान में रखना है, जो कि डाटा को भी इकट्ठा करेगा, ठीक है। चंद्रयान तीन मिशन के दौरान रोवर के टायरों पर चंद्रमा की सतह पर भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ का निशान भी बना दिया है, ठीक है। और चंद्रयान तीन की बात करें, चंद्रमा के सतह पर लगभग चौदह पृथ्वी दिवस रहा, जिसको एक चंद्र दिवस जो होता है चौदह दिन का होता है, उतना समय इन्होंने वहां पे क्या किया, गुजारा, ठीक है, ध्यान में रखना है। अब बात करेंगे यहाँ पे, अगर बात करेंगे भारत जो है चंद्रमा के बिंदु पर पहुंचने वाला, ठीक है, दक्षिणी ध्रुव पे पहुंचने वाला पहला देश बन गया है। और दुनिया का अगर बात करेंगे तो पहला देश है, लेकिन अगर ओवरऑल अगर बात करेंगे चंद्रमा पे जाने वाला और सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला, तो कैमा देश भारत बना है तो क्या बताएंगे?
फोर्थ।
चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला कैमा देश बना है तो इंडिया फोर्थ देश बना है, चौथा देश बना। मतलब इससे पहले तीन देश जो है चंद्रमा पे लैंड कर चुके हैं। कौन कौन सा देश है? अमेरिका है, फिर रूस है, फिर चीन।
रूस चीन।
अमेरिका कब चांद पे पहुंचा था? तो 1969 में। कब गया था? 1969 में। किस रॉकेट के साथ गया था? रॉकेट का नाम क्या था, क्या बताएंगे? तो अपोलो 11 था।
अपोलो।
क्या नाम था इसका? अपोलो 11, ठीक है। तो अंतरिक्ष में कदम रखने वाला पहला देश कौन था? अंतरिक्ष में कदम रखने वाला पहला देश? हम्म
रसिया, रूस।
रसिया।
हाँ ठीक है, रसिया की बात करेंगे तो अंतरिक्ष में कदम रखने वाला पहला था 1961 में ही इसने अंतरिक्ष में कदम रख दिए थे। यूरी गार्गिन जो था पहला अंतरिक्ष यात्री भी है, ठीक है। लेकिन चंद्रमा पे पहला कदम रखने वाला अगर बात करेंगे तो अमेरिका है, ठीक है। तो भारत चौथा देश बन गया ओवरऑल, अगर दक्षिणी ध्रुव पे पहुंचने वाला भारत पहला देश बना है, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि चंद्रमा पे जिस जगह पर विक्रम लैंडर उतरा है उसे क्या नाम दिया जाएगा? तो उसे शिव शक्ति पॉइंट नाम दिया जाएगा, कि ठीक है। और चंद्रयान टू जहां पे उतरा था उसका नाम क्या दिया जाएगा? चंद्रयान टू जहां पे उतरा था उसका नाम क्या है? तो तिरंगा पॉइंट से नामा जाएगा, ठीक है।
तिरंगा।
तो तिरंगा। तो चंद्रयान टू, चंद्रयान दूसरा जो था ये कब लॉन्च हुआ था?
2019 में।
दो हजार उन्नीस।
2019 में, ठीक है। चंद्रयान एक के बारे में बता रहे, चंद्रयान एक कब लॉन्च हुई थी? तो
2008 में।
दो हजार आठ।
2008 में, ठीक है। और यहाँ पे चंद्रयान चंद्रयान टू का रॉकेट का नाम क्या था जिससे ये लॉन्च हुआ था, क्या बताया था?
जीएसएलवी।
जीएसएल।
G S L V एम के थ्री, ठीक है।
हाँ जीएसएल।
एम के थ्री को किस नाम से जानते हैं?
मार्क थ्री
बाहुबली के नाम से, ठीक है, बिल्कुल, ठीक है। तो दोनों ध्यान में रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि हर साल कितने तारीख को नेशनल स्पेस डे मनाया जाएगा?
ट्वेंटी थर्ड अगस्त
तेईस अगस्त।
क्यों? तो तेईस अगस्त को चंद्रमा पे चंद्रमा पे चंद्रयान थ्री की सतह पर लैंडिंग हुई, ठीक है।
ये सतह पर लैंड किया था।
अब बात करेंगे चंद्रयान वन के बारे में। तो 22 अक्टूबर 2008 को rocket PSLV XL C eleven के द्वारा इसको सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। चंद्रयान दो के बारे में जान लेंगे तो 22 जुलाई 2019 को जीएसएलवी एम के थ्री के द्वारा लॉन्च किया गया, जिसके अंतर्गत एक ऑर्बिटर ने सफलतापूर्वक चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किया, किंतु लैंडर विक्रम सुरक्षित लैंडिंग करने में विफल रहा, ठीक है। ऑर्बिटर तो पहुंच चुका था लेकिन सफलतापूर्वक लैंड नहीं कर पाया, ठीक है। और यही चंद्रयान टू के जो रोवर की बात करेंगे और लैंडर की बात करेंगे तो लैंडर इसमें भी विक्रम था, रोवर इसमें भी प्रज्ञान था, ठीक है। यही जो है सो आपका चंद्रयान टू के ही लैंडर और रोवर का प्रयोग चंद्रयान तीन में भी किया गया है, ठीक है। अब आते हैं Aditya L one. Aditya L one की बात करेंगे तो किसके लिए मिशन है, किस खगोलीय पिंड के लिए है? तो सूर्य के लिए है, ठीक है। तो आदित्य एल वन सूर्य के व्यापक अध्ययन के लिए समर्पित उपग्रह है, जिसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर की बात करें निगर साजी है, ठीक है। क्या नाम है प्रोजेक्ट डायरेक्टर का नाम क्या है? निगर शाजी है, ठीक है।
इधर साइड
अब मिशन डायरेक्टर का नाम क्या है? बीजू एस आर है, एस आर बीजू कह सकते हैं। संस्कृत में आदित्य का अर्थ क्या होता है? सूर्य होता है। एल वन का मतलब क्या होता है? तो एल वन का मतलब होता है लैग्रेंज पॉइंट, ठीक है।
लैग्रेंज पॉइंट
कितने पॉइंट है, कितने लैग्रेंज पॉइंट है सूर्य में, कितने लैग्रेंज पॉइंट है?
पाँच।
पाँच।
एक, दो, तीन, चार, पांच होता है, ठीक है।
पाँच।
ये पृथ्वी और सूर्य के बीच में होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स क्रिएट करता है, ठीक है। तो पांच है। तो अभी जिसका अध्ययन करने वाले, किसका अध्ययन करने वाले हैं? तो एक का अध्ययन करने वाले हैं, ठीक है, बिल्कुल एक का अध्ययन करने वाले हैं, ठीक है।
लैग्रेंज
तो संस्कृत में आदित्य का अर्थ सूर्य होता है।
जी सर।
यहाँ एल वन सूर्य पृथ्वी प्रणाली में लैग्रेंज पॉइंट वन को संदर्भित करता है। एल वन क्या है? तो एल वन अंतरिक्ष का वह स्थान है जहां सूर्य और पृथ्वी जैसी खगोलीय पिंडों के गुरुत्वाकर्षण बल संतुलन में रहता है। देख रहे हैं आप, समझ रहे हैं ना? तो यहाँ पे है, ठीक है।
जी sir.
इसरो ने 2 सितंबर 2023 को अपने सूर्य मिशन आदित्य एल वन को प्रक्षेपित किया। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से किस रॉकेट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया? तो क्या बताएंगे? मतलब ये चंद्रयान, सॉरी क्या नाम, आदित्य एल वन को किस रॉकेट के द्वारा? तो PSLV,
P S L V C fifty seven.
ठीक है, सी फिफ्टी सेवन, ठीक है। पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसको कोई हॉर्स कहा जाता है ना, डार्क हॉर्स की कुछ कहा जाता है इसको, ठीक है, पीएसएलवी को, ठीक है। काफी पावरफुल है ये भी। एक पीएसएलवी है, कोई जीएसएलवी है, ठीक है। आदित्य एल वन को पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर और सूर्य के बीच एल वन लैग्रेंज बिंदु के आसपास एक प्रभाव मंडल कक्षा में स्थापित किया गया, जहां यह सौर वायुमंडल और चुंबकीय तूफान और पृथ्वी के चारों पर्यावरणीय पर्यावरण पर उनके प्रभाव का अध्ययन करेगा, ठीक है। ध्यातव्य हो कि पृथ्वी सूर्य प्रणाली के ऑर्बिटर में कितने लैग्रेंज बिंदु है? पांच है, ठीक है। L one, L two, L three, L four और एल फाइव, जिसका नाम किसके नाम पे रखा गया है? तो इटली के खगोल शास्त्री थे जिसका नाम था जोसेफ लुई लैग्रेंज, ठीक है, उन्हीं के नाम पे रखा गया है, ठीक है। आदित्य एल वन में पेलोड कितने लगे हुए, कितने पेलोड है आदित्य एल वन में?
सात।
सात पेलोड है जो कि सूर्य का विस्तृत अध्ययन करेगा, जिसमें से चार पेलोड उपकरण सूर्य के प्रकाश का निरीक्षण करेगा, शेष तीन प्लाज्मा और चुंबकीय क्षेत्र के स्थानीय मानदंडों को मापेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, उसको हम लोग बोलते हैं पेलोड बोलते हैं, ठीक है। मतलब खुल जाएगा सब, सीधे मतलब भटक भटक के जानकारी प्राप्त करेगा। तो यही सारे प्रश्न थे, रॉकेट वगैरह का नाम आपसे जनरली पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये था आपका काफी महत्वपूर्ण टॉपिक था ये। अब आते हैं 2023-24 में इसरो द्वारा किए गए महत्वपूर्ण अभियान, कौन कौन से अभियान जो था इसरो के द्वारा शुरू किया गया है। तो ध्यान रखें, सबसे पहले ईओएस जीरो एट मिशन, ठीक है। ईओएस जीरो एट मिशन की बात करेंगे तो S S L V D three के साथ इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। मतलब ये रॉकेट का नाम है, प्रक्षेपण यान मतलब रॉकेट का नाम है, ठीक है। ईओएस जीरो एट मिशन का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है एक माइक्रो सैटेलाइट के डिजाइन और विकसित करना। एक मिनट जूम करने दीजिए। इसका उद्देश्य क्या है तो ध्यान में रखना है, एक सेकेंड। तो इसका उद्देश्य क्या है? तो एक माइक्रो सैटेलाइट का डिजाइन और विकास करना, पेलोड उपकरणों का निर्यात करना तथा भविष्य के परिचालन उपग्रहों के लिए आवश्यक नई प्रौद्योगिकियों को शामिल करना, ठीक है। तो इसको इसी वर्ष 2024 में लॉन्च किया गया है। अब इसके बारे में तो जानते हैं आर एल वी लेक्स के बारे में, ठीक है। इसको आर एल वी प्रक्षेपण यान से इसको लॉन्च किया गया। क्या है ये? तो आर एल वी लेक्स पुष्पक का सफल लैंडिंग कर्नाटक के चित्रदुर्ग में किया गया, ठीक है। लेक श्रृंखला का तीसरा अंतिम परीक्षण था। इससे पहले इसरो का लेक्स zero one, लेक्स zero two मतलब क्या हो चुका है, सफल परीक्षण हो चुका है, ठीक है। अभी आएंगे आरवी आर एल वी लैंडिंग प्रयोग किया गया, ठीक है, ये 2024 में, इसको भी आर एल वी से ही लॉन्च किया गया। R L V lex zero two helicopter से छोड़े जाने वाले छोड़े जाने के समय प्रारंभिक स्थितियों का पुनः प्रयोज प्रक्षेपण यान आर एल वी की स्वायत्त लैंडिंग क्षमता का प्रदर्शन हुआ। मतलब आर एल वी तकनीक क्या है, जब हमने बता दिया, जैसे मान लीजिए एक रॉकेट का हमने प्रयोग किया, तो रॉकेट का प्रयोग करने के बाद जब वो रॉकेट जब क्या करता है, उसको सही तरीके से स्थापित करे, रॉकेट क्या करेगा, सैटेलाइट को जहां पे भेजना था उसको भेज दिया, उसके रॉकेट का यूज नहीं हो जाता, वो क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है, कहीं पे जाके गिर गया, कहीं पे जाके टूट गया, फूट गया। अभी हाल फिलहाल में ऑस्ट्रेलिया में मिला था। लेकिन जब आरएलवी तकनीक का जब प्रयोग करेंगे ना, तो रॉकेट क्या करेगा, बजाते के जाके सैटेलाइट को लॉन्च करेगा, फिर वो धरती पे मतलब वापस लैंड करेगा, ठीक है। और तब जाके उसका आगे के भी मिशन में हम लोग क्या कर सकते हैं, उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उस तकनीक पे भारत जो काम कर रहा है, इसका तीन सफल परीक्षण हमने किया है, ठीक है। मतलब अब इस तकनीक का हम लोग अच्छे तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। इनसैट थ्री डी एस मिशन, ठीक है। तो इनसैट थ्री डी एस मिशन की बात करेंगे तो G S L V F fifteen, ये G S L V F fourteen के साथ इसको लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य क्या है, भूस्थितिक स्थानांतरण का था जीटीओ में इनसैट थ्री डी एस, ठीक है, मेल्टियोरोलॉजिकल उपग्रह को स्थापित करना। यह मिशन पूरी तरह से पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित है, ठीक है? तो ध्यान में रखना है। तो GSAT INSAT three D S mission को फाइनेंस फाइनेंस कौन कर रहा है, फंड कौन कर रहा है? तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय कर रहा है, ठीक है? उसका एक्सपोसैट मिशन को भी लॉन्च किया गया, जो कि हम लोग वहां पे पढ़े, तो इसको किससे लॉन्च किया गया? एक्सपोसैट को रॉकेट का नाम पूछा जा सकता है, तो सी फिफ्टी एट से लॉन्च किया गया, ठीक है? क्या काम करेगा? तो P S L V C fifty eight के माध्यम से ब्लैक होल्स और न्यूट्रॉन स्टार के बारे में जानकारी एकत्र करने के उद्देश्य से एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह यानी एक्सपोसैट उपग्रह को श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। ब्लैक होल्स के बारे में और न्यूट्रॉन स्टार के बारे में आपको जानकारी देगी। कौन देगी? एक्सपोसैट मिशन है, किस रॉकेट के साथ लॉन्च किया गया है? तो P S L V C fifty eight के साथ लॉन्च किया गया है। अब आते हैं गगनयान का पहला परीक्षण उड़ान, जिसको टीवी डी वन से लॉन्च किया गया, ठीक है? ये मतलब गगनयान नहीं, अभी क्या कर रहे हैं हम लोग प्रयोग करके देख रहे हैं ये सफल होगा कि नहीं होगा, फिर किसी भी प्रकार की त्रुटियां हो सकती है, क्योंकि जो आदमी जो जा रहा है उनको हमको सफलतापूर्वक लेकर भी आना है, ठीक है? तो इसका उद्देश्य एक परीक्षण वाहन प्रदर्शन के माध्यम से गगनयान कार्यक्रम के लिए क्रू क्रू एस्केप सिस्टम का मतलब क्या करना, प्रदर्शन करना। तो किसी प्रकार की घटना अगर आ जाए तो जो क्रू मेंबर जो है वो एस्केप कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ठीक है? तो इसीलिए इसको लॉन्च किया गया है टीवी डी वन से गगनयान का पहला परीक्षण उड़ान। आदित्य एल वन मिशन की बात करेंगे, किससे लॉन्च किया गया है? तो P S L V C fifty seven से लॉन्च किया, ऊपर हमने पढ़ा था। ये भारत का पहला क्या है? तो सौर मिशन है, ठीक है?
Solar mission.
अब आते हैं डीएसआर मिशन, ठीक है? इसको P S L V C fifty six से लॉन्च किया गया। कौन सा? डीएसआर मिशन, ठीक है? इसका पर्पस क्या है? तो सिंगापुर के डीएसआर उपग्रह सहित कुल सात उपग्रहों का P S L V C fifty six के जरिए सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेजा गया, ठीक है? तो डीएस डीएसआर किसका है? तो सिंगापुर का है। किसका है ये? तो सिंगापुर का है, ध्यान में रखना। चंद्रयान तीन की बात करेंगे तो L M L V M L V M three M four से लॉन्च किया गया। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग करने वाला विश्व का प्रथम देश बन गया। N V S zero one की बात करेंगे तो G S L V F twelve से लॉन्च किया गया, ठीक है? N V S zero one अगली पीढ़ी के नाविक श्रृंखला का पहला उपग्रह, जिसका उद्देश्य देश के नौवहन क्षमताओं को बढ़ाना। नाविक की बात करेंगे जैसे अमेरिका का किस प्रकार से जीसीएम जीपीएस सिस्टम है, जो कि आप लोग गूगल मैप वगैरह यूज करते हो, उसी तरह भारत का भी नाविक है, ठीक है? तो नाविक श्रृंखला का पहला उपग्रह ध्यान रखा एनवीएस जीरो वन था, अब जाके एनवीएस जीरो वन को लॉन्च कर दिया गया। ये भारत में नौवहन क्षमताओं को बढ़ाएगा, ठीक है? टेलीओस टू मिशन की बात करेंगे, अप्रैल 2023 में लॉन्च किया गया, P S L V C fifty five से लॉन्च किया गया। इस मिशन के तहत सिंगापुर के दो उपग्रह, जिसमें प्राथमिक उपग्रह के रूप में टेलीओएस टू और सह यात्री उपग्रह के रूप में लूमलाइट फोर भी शामिल है। तो एक टेलीओस से भी सिंगापुर के उपग्रह को लॉन्च किया है और डीएसआर मिशन से भी सिंगापुर के उपग्रह को लॉन्च किया है, ठीक है? ध्यान रखा, दोनों में P S L V C fifty six rocket का ही प्रयोग किया गया है, यह भी आप चाहो तो ध्यान में रख सकते हो।
अब ध्यान में रखेंगे, अब जो इसरो, क्या?
एक में सी फिफ्टी फाइव है सर। एक में सी फिफ्टी फाइव है नीचे वाले में।
अच्छा सॉरी, टेलीओएस में सी फिफ्टी फाइव है और डीएसआर में जो है सी फिफ्टी सिक्स है, ठीक है। अब जो आते इसरो के आगामी मिशन, ठीक है, मतलब ये भविष्य में इसरो के मिशन जो है, तो सबसे पहले भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन एक स्थापित करना है, ठीक है। तो हम लोग अपना एक अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करें, कब तक हमारा अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित हो जाएगा, इस पे काम 2028 से शुरू होगा और कब तक बनकर तैयार हो जाएगा?
2035 तक।
बिल्कुल 2035 तक हमारा अंतरिक्ष स्टेशन बनकर तैयार हो जाएगा। एक नियोजित राज्य स्टेशन जिसका वजन 20 टन होगा और पृथ्वी से लगभग 400 किलोमीटर ऊपर अपनी कक्षा में रहेगा, जहां अंतरिक्ष यात्री 20 से 15 दिनों तक, यहाँ 15 से 20 दिनों तक आराम से रह सकते हैं। चंद्रयान फोर कब तक लॉन्च होगा? चंद्रयान फोर, चंद्रयान फोर का लॉन्च कब तक?
अट्ठाईस।
हाँ ये सब डिले हो सकता है, लेकिन फिलहाल ही इसका रखा गया, ठीक है। 2028 तक चंद्रयान फोर लॉन्च होगा, ठीक है। तो चंद्रयान श्रृंखला के चौथा चरणों में कई मॉड्यूल शामिल है। इसका लक्ष्य चंद्रमा से नमूने विभिन्न तत्व को लेकर पृथ्वी पे क्या करना है, पहुंचना है, ठीक है। अब आते हैं गगनयान वन और गगनयान टू। तो ये गगनयान उनका ये मानव रहित अंतरिक्ष यान उड़ान परीक्षण है, ठीक है। ये मानव रहित अंतरिक्ष यान उड़ान परीक्षण दोनों है, ठीक है। तो गगनयान वन और गगनयान टू। तो गगनयान वन की बात करें 2024 है, गगनयान टू की बात करेंगे 24 और 25 है, ठीक है। निसार का फुल फॉर्म क्या होता है? नासा इसरो क्या होता है?
Synthetic
synthetic aperture
Synthetic aperture radar.
Radar.
Radar, ठीक है। तो निसार का फुल फॉर्म होता है, निसार जो है नासा इसरो का संयुक्त उपक्रम है, ठीक है, जिसमें नासा का फंडिंग ज्यादा है, इसरो का कम है। NASA ISRO synthetic aperture radar NISAR की बात करेंगे तो नासा और इसरो के बीच एक संयुक्त परियोजना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। अब बात करें गगनयान थ्री, ये 2025 में, ठीक है। तो गगनयान थ्री जो ध्यान में रखना है 2025 में मानव को लेकर जाएगा, ठीक है। तो ये तीन सदस्यों के चालक दल को, तीन सदस्यों के चालक दल को तीन दिनों के लिए मिशन के लिए 400 किलोमीटर की कक्षा में भेजेगा, ठीक है। और ऐसा करने वाला भारत कैमा देश हो जाएगा जो कि अंतरिक्ष में मानव को भेज देगा,
चौथा।
बिल्कुल चौथा हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे, रसिया पहले रसिया है, उसके बाद अमेरिका है,
यूएस चीन।
फिर मतलब चाइना है, फिर मतलब भारत है, ठीक है। अब आते हैं निसार, निसार तो हो गया। शुक्रयान की बात करेंगे, शुक्रयान कब तक लॉन्च करेंगे हम लोग शुक्रयान को, तो क्या बताएंगे 2025 तक, ठीक है।
पच्चीस
शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए ऑर्बिटर भेजा जाएगा, ठीक है। अब आते हैं लुपेक्स मिशन, ठीक है। तो लुपेक्स जो है ना चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण जो इसको लुपेक्स बोलते हैं, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र का पता लगाने के लिए जक्सा और इसरो का, ठीक है, जक्सा और इसरो का संयुक्त जो उपक्रम जो है उसको क्या बोलेंगे, लुपेक्स। तो लुपेक्स हमारा मिशन किसके साथ है, तो क्या बताएंगे, किसके साथ है, जक्सा के साथ, ठीक है।
जापान के साथ।
जापान के जाक्सा।
तो जक्सा के साथ, हाँ बिल्कुल जक्सा के साथ हमारा लुपेक्स है। और निसार की बात करेंगे हमारा किसके साथ है,
नासा के
यूएसए के साथ है, ठीक है, नासा के साथ।
यूएसए के साथ।
मंगलयान टू की बात करेंगे तो आप हम ये बताओ, मंगलयान वन कब लॉन्च किया गया था?
दो हजार आठ दो हजार तेरह।
2013 था सर।
मंगलयान 2013 है, ठीक है, ध्यान में रखना है। मंगलयान की बात करेंगे 2013 है, 2013 है। और चंद्रयान वन जो बता रहे हो ना आप, चंद्रयान वन की बात करेंगे ये 2008 है, ठीक है।
वो दो हजार
और चंद्रयान टू की बात करेंगे 2000 कब है?
उन्नीस।
19 है, ठीक है। चंद्रयान थ्री की बात करेंगे तो 2023 है, ठीक है।
तेईस।
अब मंगलयान जो है 2013 तेरह में था, जो कि एक भारतीय करेंसी पे दिखने को मिलता था, लेकिन अब नजर नहीं आ रहा कौन सा करेंसी है।
दाब लिया गया पूरा सर।
दो हजार
रखे हुए कि नहीं आप लोग?
एक रखे हैं सर।
दो हजार का नोट था सर।
हम्म, यादों में रखते, ठीक है। तो मंगलयान था उस पे 2000 के नोट पे, ठीक है। तो मंगलयान टू की बात करेंगे तो 2024 में इसको लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। मंगल ग्रह के अध्ययन के लिए ऑर्बिटर, लैंडर एवं रोवर को भेजा जाएगा, इसको ध्यान रखना। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ठीक है, ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत अपना अंतरिक्ष यान 2035 तक बना लेगा। चंद्रयान फोर को हम लोग 2028 तक लॉन्च करेंगे। गगनयान वन 2024 में, गगनयान टू चौबीस पच्चीस में, निसार 2024 में है।
सर गगनयान टू भी मानव रहित होगा।
हाँ बिल्कुल, दोनों मानव रहित होगा, ठीक है। मानव रहित का मतलब क्या होता है? विद मैन या फिर without man?
Without Man.
Without ma'am.
Without.
Without man, ठीक है। गगनयान थ्री जो जाएगा ना, Gaganyaan three, Gaganyaan three with man है, ठीक है।
तीन
ये दोनों टेस्टिंग में रहेगा, ठीक है। ये दोनों सफल हो जाएगा तब हम लोग गगनयान थ्री को लॉन्च करेंगे। ये मैन मेड है, ठीक है। ये इंसान के तीन इंसान को लेकर जाएगा, जो कि एयरफोर्स के ऑफिसर है, नाम मैं भूल गया, आप लोग को मैं भी याद होना चाहिए। याद है क्या तीनों ऑफिसर का नाम?
चार।
एक
एक तो अंगद प्रताप मुझे
प्रशांत
शुभांशु शुक्ला थे।
याद है।
अंगद शुभांशु अजीत।
एक शुभांशु शुक्ला थे।
हाँ, सुधांशु शुक्ला, एक अंगद प्रताप,
शुभांशु सर।
अजीत कृष्णन।
शुभांशु, अंगद प्रताप, एक कौन थे? नायर साहब थे ना,
अजीत कृष्णन।
Prashant Nair.
प्रशांत नायर, ठीक है। उनको लेकर जाएगा तो चंद्र गगनयान तीन के साथ जाएंगे, ठीक है। शुक्रयान को कब तक हम लोग लॉन्च कर रहे हैं? शुक्रयान को
दो हजार पच्चीस।
2025।
2025 को, ठीक है। लुपेक्स मिशन की बात करें कब तक लॉन्च होगा?
2025।
और लुपेक्स मिशन किसका मिशन है, किसके साथ लुपेक्स कर रहे हैं हम लोग?
जापान।
Japan.
जापान के साथ।
जापान के साथ, ठीक है। मंगलयान टू कब तक है तो क्या बताएंगे?
दो हजार छब्बीस।
2026।
छब्बीस।
2026 तक है, ठीक है, ध्यान रखना है। अब जो है सो हम लोग आज कौन सा?
इसरो का एक और लक्ष्य है सर, डेब्रिस फ्री, डेब्रिस फ्री करना सर 2030 तक।
हाँ बिल्कुल ठीक है। तो डेब्रिस फ्री करना है, मतलब डेब्रिस को मतलब बोलते हैं ना अंतरिक्षीय मलबा, ठीक है।
हम्म,
हाँ जैसे कि मान जैसे अभी क्या, जैसे अभी क्या है एल एल, ये जो तकनीक जो आपने जो देखा था, कौन सा आर एल वी तकनीक जो है, इसी से ना मलबा फ्री हो जाएंगे हम लोग।
ये कहीं ना कहीं से मतलब बिल्कुल सुधार है ना, कहीं ना कहीं जाके रॉकेट तो गिरता होगा,
हाँ ये एक तरह का एक सुधार है सर। जी सर।
गिरेगा ही, तो मलबा तो हुआ इससे। अगर मान लीजिए इसको फिर से हम अगर अच्छे तरीके से जमीन पर लैंड करवा दें या इन फ्यूचर इसका यूज करें तो उसमें तकनीक तो काम करेगी ना। हाँ, तो ये प्रश्न जो था बहुत लोगों ने लिखा था, ठीक है, बहुत लोगों ने इसरो के आगामी लक्ष्य के बारे में लिखा था, आप लोगों ने क्वेश्चन को लिखा था, तो मैंने बोला था उसमें आप दो चीज लिखो, एक तो लिखो इसरो के लिए चुनौती लिखो और इसरो के लिए अवसर भी लिखो, ठीक है। तो उसमें चुनौती में मैंने लिखा था सर डर्बिस फ्री एक बहुत बड़ा चुनौती है, ठीक है। ये प्रश्न आपका मेंस में भी आया था, ठीक है। इसरो के आगामी लक्ष्यों के ऊपर चर्चा करें ऐसा करके मेंस में दूसरा या तीसरा दिन का क्वेश्चन होगा, पी बाई क्यू जो हम लोग करवा रहे हैं। अब यहाँ पे देखेंगे 2023-24 की जो चर्चित किताबें हैं उनके ऊपर जरा हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें बताइए साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2024 के लिए, ठीक है, हिंदी भाषा के लिए किसे मिला ये पुरस्कार?
देवेंद्र कुमार।
देवेंद्र कुमार को मिला है। कहानी संग्रह इक्यावन बाल कहानियां इन्होंने लिखी है, ध्यान में रखना है, ठीक है। बाल साहित्य पुरस्कार कुल कितने भाषा में दिया जाता है? तो कुल 24 भाषाओं में दिया जाता है, ठीक है। तो साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार किसे मिला है? तो देवेंद्र कुमार को मिला है, ठीक है। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार किसे मिला है? तो क्या बताएंगे?
गौरव पांडे।
गौरव पांडे।
गौरव पांडे को मिला है, ठीक है। तो ध्यान में रखना है। तो बाल साहित्य पुरस्कार 24 भाषाओं में दिया जाता है, तो युवा साहित्य पुरस्कार कितने भाषाओं में दिया जाता है? तो तेईस भाषा में दिया जाता है, ठीक है।
ट्वेंटी थ्री।
लेकिन ये कम ही चांस से पूछा, पूछने का चांस सीधे सीधे ऐसे बताएगा, पूछेगा साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला, किस भाषा के लिए मिला, ठीक है। हिंदी भाषा के लिए किसे मिला, तो क्या बताएंगे?
देवेंद्र कुमार।
संजीव।
अरे नहीं, वो तो बच्चा वालों के बाल कहानी के लिए मिला है ना, हिंदी भाषा के मिलेगा मुझे पहचानो के लिए किसे मिला?
संजीव।
संजीव को मिला है, ठीक है। मैथिल भाषा को किसे मिला? ये बहुत इंपॉर्टेंट है मैथिली भाषा के लिए बिहार के संदर्भ से, ठीक है।
बासुकीनाथ।
बिल्कुल बासुकी नाथ झा को मिला है, ठीक है। अंग्रेजी भाषा के लिए किसे मिला है?
नील शरण गौर।
नीलम शरण कौर।
नीलम शरण गौड़।
बिल्कुल ठीक है, तो बिल्कुल किसे मिला? नीलम शरण गौर को मिला है।
नीलम
उर्दू भाषा के लिए किसे मिला है?
सादिका
सादिका
नवाब शहर।
नवाब शहर।
नवाब
बिल्कुल सादिका नवाब सर को। ये टोटल तेईस भाषाओं में दिया जाता है। कितने भाषाओं में? तेईस भाषाओं में दिया जाता है, जिसमें बाईस जो है से आपका आठवीं अनुसूची की भाषा है और एक भाषा आपका एक्स्ट्रा है जो कि राजस्थानी है।
तेईस।
कौन सी भाषा है? तो एक आपका एक्स्ट्रा भाषा है राजस्थानी है, ठीक है।
राजस्थान।
और बाईस भाषा जो है से आठवीं अनुसूची के संवैधानिक भाषा है, ठीक है। और एक आपको एक्स्ट्रा भाषा है, ठीक है। कभी कभी पूछ देता है तो साहित्य अकादमी पुरस्कार कितने भाषा में दिया जाता है, तो टोटल तेईस भाषा में देते हैं। कितने भाषा में देते हैं?
तेईस।
तेईस भाषा में देते हैं, जो कि आठवीं अनुसूची के बाईस भाषा। हम्म
उन बाईस भाषाओं में अंग्रेजी नहीं है सर।
हाँ, बाईस भाषा में अंग्रेजी नहीं है, मैंने तो बोला तो बाईस भाषाओं में है, बाईस भाषा में अंग्रेजी नहीं है, ठीक है, ठीक ठीक, अंग्रेजी नहीं है।
नहीं है।
ऊपर ट्वेंटी फोर एक में दिया हुआ है युवा वाले में।
तो दो दो लैंग्वेज
एक
बाईस भाषा
एक्स्ट्रा है ना।
राजस्थानी तो इसमें एक राजस्थानी की राजस्थानी एक एक्स्ट्रा होता है कि अंग्रेजी एक्स्ट्रा होता है, मैं गलत तो नहीं बता रहा हूँ।
तो चौबीस है तो सर दो एक्स्ट्रा हो गया ना, बाईस ही भाषा है ना।
अच्छा हाँ हाँ चौबीस सॉरी चौबीस भाषा में दिया, मिस्टेक मिस्टेक, तेईस नहीं चौबीस भाषा में दिया जाता है, ठीक है, बाईस और दो एक्स्ट्रा, ठीक है, दो एक्स्ट्रा में एक इंग्लिश है, ठीक है, एक जो है से राजस्थानी है, वो दिमाग से मेरा उतर रहा था, ठीक है, समझ गया ना। बाईस संवैधानिक भाषा है और दो जो है राजस्थानी एक और एक इंग्लिश भी है, मिस्टेक मैं तेईस नहीं चौबीस होना चाहिए, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। जिसमें से मैथिली का किसके मिला है, मैथिली का इस बार,
बासुकीनाथ झा।
सुकीनाथ।
ठीक है, बताना अंग्रेजी का किसका मिला, अंग्रेजी का
नीलम स्वर्ण
नीलम शरण गौर।
नीलम सरन गौर को। उर्दू का किसे मिला है क्या बताएंगे?
सादिका
सादिका नवाब
सादिका
नवाब शहर।
बिल्कुल सादिका।
नवाब शहर।
आप ऐसा करो ना, मैथिली का ना वो किताब का भी नाम ध्यान रखो, बोध संकेतक के लिए मिला है, ठीक है, किसके लिए मिला है? हिंदी के लिए मुझे पहचानो, दो याद रखो आप लोग, ठीक है।
बहुत
हिंदी में मुझे पहचानो के लिए किसे मिला है? संजीव जी को मिला है, बासुकीनाथ झा जी को मिला है, किस लिए? तो निबंध संग्रह बोध संकेतन के लिए। अंग्रेजी का नीलम शरण गौर को मिला, उर्दू भाषा के लिए सादिका नवाब शहर को मिला। अब आता साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022, ठीक है, तो 22 वाला हम लोग याद करें, छोड़ देते, नहीं याद करते, ठीक है, नहीं तो गड़बड़ा सकते। वैसे देख लीजिए, बद्री नारायण को मिला था, ध्यान तुमरी के शब्द के लिए मिला था हिंदी में, अजीत आजाद को मिला था, ठीक है, मैथिली में मिला था पेन ड्राइव में पृथ्वी, ठीक है, तो अगर पूछ सकता है तो पेन ड्राइव में पृथ्वी के लिए मिला था अजीत आजाद को, ठीक है। अनुराधा राव को मिला था, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, अंग्रेजी के लिए मिला था। अनीस अशफाक को मिला था, ठीक है, किसके लिए? उर्दू के लिए। इस बार संजीव जी को मिला है, उससे पहले बद्री नारायण, बासुकीनाथ झा को इस बार मिला, उससे पहले अजीत आजाद को मिला था, नीलम शरण गौर को इस बार मिला, उससे पहले अनुराधा राव को मिला था, सादिका नवाब शहर को इस बार मिला, उससे पहले अनीस अशफाक को मिला था, ठीक है। अब आते हैं मैन बुकर पुरस्कार। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, मैन बुकर पुरस्कार जो होता है अंग्रेजी भाषा के लेखकों को दिया जाता है, ठीक है, किसको मिलता है मैन बुकर पुरस्कार? तो अंग्रेजी भाषा के लेखक को ही मेनली दिया जाता है, ठीक है।
अंग्रेजी भाषा के लेखक।
तो ध्यान रखना इस बार जो मिला है जेनी एरपेनबेक को मिला है, किसे मिला है? जेनी एरपेनबेक को मिला है, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। और किस लिए मिला है? तो कैरोस के लिए मिला है, किस लिए मिला है?
कैरो।
कैरोस के लिए मिला है, ठीक है, कैरोस के लिए। इसके अनुवादक कौन है? तो माइकल हॉपमैन है। अनुवादक की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्यों पड़ी? क्योंकि ये पुरस्कार जो है अंग्रेजी भाषा में ही मिलता है, ठीक है, दूसरे लैंग्वेज के नहीं, जर्मनी में लिखी होगी मैं भी, ठीक है।
दूसरे लैंग्वेज में।
इसके अनुवादक है माइकल हॉपमैन है। जेनी एरपेनबेक अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार पाने वाली पहली जर्मन लेखिका है, ठीक है।
2023 में किसे मिला था? जॉर्जी गोस्पोडिनोव को मिला था, जो कि बुल्गारिया के थे। किस लिए मिला? टाइम शेल्टर के लिए मिला था। किसके लिए मिला था? किसके मिला है? जॉर्जी गोस्पोडिनोव को किसने मिला? टाइम शेल्टर के लिए मिला था, ठीक है। एंजेला रोडेल जो थी, ध्यान में रखना है, इनके क्या थे? अनुवादक अनुवादक मत याद रखो, आप लोग भूल जाओगे, ठीक है। और जॉर्ज गोस्पोडिनोव अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार पाने बुल्गारिया का प्रथम लेखक है, ठीक है। तो 2023 में जॉर्जी गोस्पोडिनोव को मिला था टाइम शेल्टर के लिए, और 2024 में जेनी एरपेनबेक को मिला था किसके लिए? कैरोस के लिए, ठीक है। जेनी एरपेनबेक की बात करेंगे, पहली जर्मन लेखिका है, अब बुल्गेरियन ये भी पहले है, ठीक है। जॉर्जी गोस्पोडिनोव की बात करें, ये भी पहले ही थे, ठीक है। तो ये मैन बुकर पुरस्कार है। अब आते हैं बेकर पुरस्कार आते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, तो ये मैन बुकर पुरस्कार जो था अंग्रेजी भाषा के लिए मिलता था ना, कि बुकर पुरस्कार में ना किसके लिए मिलता है जानते हैं? ये मिलता है आपको इसमें, क्या बोलते हैं इसको, आ, क्या बोलते हैं इसको यार, कॉमनवेल्थ नेशन समझते हैं ना, कॉमनवेल्थ नेशन। तो कॉमनवेल्थ नेशन के, ठीक है, जो सदस्य राष्ट्र होते हैं उस देश के अंग्रेजी लेखक को दिया जाता है, ठीक है। कॉमनवेल्थ के ध्यान में रखना है, कॉमनवेल्थ है ना, जिसकी स्थापना कब हुई थी, कॉमनवेल्थ का, कॉमनवेल्थ की स्थापना कब हुई थी?
Forty six.
उन्नीस सौ छब्बीस।
नहीं,
जी।
सही से बताइए।
उन्नीस सौ छब्बीस।
उन्नीस सौ छब्बीस।
1931 में होगा शायद, 1931 में। भारत उन्नीस सौ इक्यावन से सदस्य है, चेक कीजिएगा, 1931 में भारत 1951 में आई थिंक सदस्य बना था, 20 वर्षों के बाद। हम ऐसा ही कुछ याद किए बीस वर्ष के इक्कीस वर्ष के बाद भारत सदस्य बना था, एक बार चेक कर लीजिएगा। देखिए
नाइनटीन थर्टी वन है
उन्नीस सौ इकतीस सर।
कॉमनवेल्थ का इक्कीस,
इकतीस।
नाइनटीन थर्टी वन ग्यारह दिसंबर
हाँ ठीक है, थर्टी
उन्नीस सौ
नाइनटीन
वन ईयर, ठीक है।
बत्तीस में हुआ है।
ग्यारह दिसंबर नाइनटीन थर्टी वन बता रहा है।
कॉमनवेल्थ गेम्स में हाँ बत्तीस में हुआ था।
गेम्स बत्तीस में हुआ होगा, ठीक है।
इकतीस में हुआ है, ग्यारह दिसंबर उन्नीस।
हाँ ठीक है, वही इकतीस ईयर, भारत बीस साल के बाद इसका सदस्य बना था, ठीक है। तब बुकर पुरस्कार जो है ना, ध्यान रखिए, कॉमनवेल्थ नेशन के ही सदस्यों को दिया जाता है, ठीक है। इसमें मिला पॉल लिंच को मिला है, इस बार आयरिश लेखक है, ठीक है। बुकर पुरस्कार किसे मिला है? पॉल लिंच। मैन बुकर अलग होता है, बुकर अलग होता है, ठीक है।
ऑल
पॉल लिंच को मिला जो कि आयरिश लेखक है, किस लिए मिला है?
फिर।
प्रॉफेट सॉन्ग के लिए, ठीक है, प्रॉफेट सॉन्ग के लिए मिला है, ठीक है।
प्रॉफिट सॉन्ग।
भारतीय मूल की लेखिका चेतना मारू की किताब वेस्टर्न लैंड को भी इस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, ठीक है। तो भारतीय मूल की जो लेखिका चेतना मारू की किताब का नाम क्या है? वेस्टर्न लैंड, इसको भी नामित किया गया था लेकिन नहीं मिल पाया, ठीक है। बुकर पुरस्कार 2022 किसे मिला था? तो सेहाना करुणा तिलका को मिला था, श्रीलंकाई लेखक है, ठीक है। कौन से किस चीज के लिए मिला था? द सेवन मून्स ऑफ, ठीक है, माली अल्मेडिया के लिए मिला था, ठीक है।
बेटा
यह उपन्यास एक युद्ध फोटोग्राफर की कहानी के बारे में, युद्ध फोटोग्राफर की कहानी के बारे में बताता है। तो इसमें मिला आयरिश लेखक पॉल लिंच को 2022 के सेहान करुणा तिलका को मिला था, ठीक है। तो ये बुकर पुरस्कार है, ये मैन बुकर पुरस्कार है, गलती मत करना। बुकर पुरस्कार की बात करेंगे पॉल लिंच को है, मैन बुकर पुरस्कार की बात करें किसे मिला है? जेनी एरपेनबेक को मिला है, ठीक है।
इरफान
हाँ, यहाँ पे गलती होने की संभावना होती है। अब आते हैं जेसीबी पुरस्कार, ठीक है। तो जेसीबी जो ना साहित्य में दिया जाता है, सबसे पहले इसको करेक्ट कीजिएगा, ठीक है। जेसीबी किस लिए दिया जाता है? साहित्य का पुरस्कार है। किसे मिला है जेसीबी पुरस्कार? किसे मिला है? पेरुमल मुरुगन को मिला है।
पेरुमल
किसे मिला है? पेरुमल मुरुगन के लिए मिला है।
पेरुमल मुरुगन
ध्यान, फायरबर्ड के अंग्रेजी अनुवाद जननी कन्नन जो था उसका अंग्रेजी अनुवाद किया है, ठीक है। तमिल लेखक है पेरुमल मुरुगन, इनको जेसीबी पुरस्कार मिला है, ठीक है। और 2022 वाला जो मिला था जेसीबी पुरस्कार खालिद जावेद को मिला था, ठीक है, द पैराडाइज ऑफ मूड के लिए। तो 2023 का जेसीबी पुरस्कार किनको मिला था क्या बताएंगे? पेरुमल मुरुगन को मिला है।
पेरुमल मुरुगन
किसे मिला है? पेरुमल मुरुगन को मिला है, ठीक है, ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं सरस्वती सम्मान की बात करेंगे तो प्रभा वर्मा को मिला है सरस्वती सम्मान। किसे मिला है? तो प्रभा वर्मा को सरस्वती पुरस्कार मिला, मलयालम लेखिका है, ठीक है।
प्रभा वर्मा
और सरस्वती सम्मान 2022 को शिव शंकरी के मिले था, सूर्यवं-, सूर्यवंशम के लिए मिला था, ठीक है, जो कि तमिल लेखिका थे, ठीक है। तो ध्यान रखना है, बत्तीसवां था, बत्तीसवां नंबर का 2022 में सरस्वती सम्मान शिव शंकरी को, और तेईस, तेईस, तैंतीसवां नंबर का 2023 में सरस्वती सम्मान किसे मिला है? तो प्रभा वर्मा को मिला है। किसे मिला है? प्रभा वर्मा को, ठीक है। व्यास सम्मान 2023 की बात करेंगे तो पुष्पा भारती को मिला है, यादें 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 के लिए, ट्रिपल यादें, ठीक है। किसे मिला है तो ध्यान रखेंगे पुष्पा भारती को मिला है। अब व्यास सम्मान 2022 की बात करें, ज्ञान चतुर्वेदी को मिला था पागल खाना के लिए। किसके मिले मिला था? तो पागल खाने के लिए, ठीक है, ध्यान रखना व्यास पुरस्कार, ठीक है।
पागल खान।
तो व्यास पुरस्कार 2023 पुष्पा भारती, व्यास पुरस्कार 2022 ज्ञान चतुर्वेदी, ठीक है। सरस्वती सम्मान 2023 प्रभा वर्मा, सरस्वती सम्मान 2022 शिव शंकर को, शिव शंकरी को, ठीक है। अब आते ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करेंगे 2023 के लिए। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करें 2023 के लिए, ठीक है, एक उर्दू में दिया गया किनको? गुलजार साहब को दिया गया है। और संस्कृत में किसे दिया गया? जगत गुरु राम भद्राचार्य जी को दिया गया है, ठीक है, जो I think देख नहीं सकते लेकिन बहुत विद्वान है, इन्होंने बिना देखे हुए कई संस्कृत किताब की रचना कर दी है। तो जगत गुरु राम भद्राचार्य जी को मिला है, ध्यान रखें संस्कृत के लिए मिला है।
तुलसी पीठ के
और गुलजार जी को मिला है, संपूर्ण सिंह कालरा उर्दू के लिए मिला है, ध्यान में रखना है। अन्य साहित्यिक पुरस्कार की बात करें, बारहवां हिंदी सम्मान उषा ठाकुर को मिला है। पेन पिंटर पुरस्कार किसे मिला? पेन पिंटर पुरस्कार
अरुंधति
अरुंधति अरुंधति रॉय को मिला है, ठीक है। कन्नड़ कवित्री ममता जी सागर को विश्व लेखक संगठन के द्वारा साहित्य में उनको योगदान के लिए विश्व साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो विश्व साहित्यिक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ममता जी सागर को। ध्यान रखना, रास्किन बॉन्ड को साहित्यिक संगठन द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरुष सम्मान साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया। किसे? रस्किन बॉन्ड को। रस्किन बॉन्ड का कोई कृति का नाम याद है? कोई भी?
टाइम शेल्टर उसी का था।
द स्टोन ऑफ वेनिस की बात करेंगे, द रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, ठीक है।
हाँ।
और भी बहुत सारी किताब है, ठीक है।
हम्म।
और कुछ फेमस किताब का नाम बात करें, किसी को याद नहीं क्या?
हाफ गर्लफ्रेंड भी इन्हीं का
हाफ गर्लफ्रेंड इसका नहीं है।
चेतन भगत का था।
अरे
चेतन भगत का बुक है
किसकी है?
वो ट्रेन जर्नी वगैरह लिखे थे शायद, वही थे क्या?
J S Rowling.
नहीं, जेके रॉलिंग जो लिखा था वो लिखा था, क्या नाम है उसका यार, वो जेके रॉलिंग, हैरी पॉटर वाला है, ठीक है।
हैरी पॉटर।
हैरी पॉटर।
ठीक है, एक किताब मुझे इनका याद है जो कि मेरे पास था।
अरे ये इंडियन ऑथर है शायद।
The room in the roof.
हम्म, ठीक है। रास्किन बॉन्ड जो है ना, आ, क्या नाम है इसका, ये जो लिखे थे इनके, ये जो जंगल के ऊपर, क्या नाम है, जंगल बुक इनका है?
ब्लू अम्ब्रेला। हाँ
the jungle book.
Hmm the jungle book इनका है, जंगल बुक रुडियार्ड किपलिंग का जंगल बुक नहीं हो गया।
रुडयार्ड किपलिंग।
रुडियार्ड किपलिंग बहुत ही बायस है।
ब्लू अम्ब्रेला भी इनका है।
जंगल बुक मुझे देखने दीजिए किसका है।
जंगल बुक रडियार्ड किपलिंग का है।
ओके का है।
रुडियार्ड किपलिंग का है।
हम्म इनका नहीं है। अरे द ट्रेन जर्नी इन्हीं का है शायद।
किपलिंग की पुस्तक है, ठीक है। हो द ट्रेन जर्नी हो सकता है, ठीक है, चलिए देख लीजिएगा आप, उतना जाना नहीं है, बस इनको साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए बात करेंगे क्या,
चेरी ट्री भी इसी का है सर। चेरी ट्री और द ब्लू अम्ब्रेला।
हाँ ब्लू अम्ब्रेला है इसका, ठीक है। साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड के प्रथम विजेता भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। कौन थे? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बात करेंगे, ध्यान में रखना है। तो ये साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड के प्रथम विजेता थे, भारत के राष्ट्रपति थे, प्रथम उपराष्ट्रपति भी थे। तो साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड की बात करेंगे, बहुत ही सम्मानित पुरस्कार है जो कि किसको दिया गया है? तो रस्किन बॉन्ड को दिया गया है, ध्यान में इसको रखेंगे, भूलेंगे नहीं, इंपॉर्टेंट किताब है, ठीक है, रस्किन बॉन्ड को, ठीक है। अब बताइए, हाल ही में प्रसिद्ध भारतीय लेखक अमिताभ घोष को 2024 के प्रतिष्ठित, ठीक है, इरास्मस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। श्री अमिताभ घोष को यह पुरस्कार साहित्य के माध्यम से जलवायु संकट का उजागर करने के लिए दिया गया, ठीक है। तो इरामस इरास्मस पुरस्कार किसे मिला है? तो अमिताभ घोष को मिला है, ठीक है।
भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस ने डॉक्टरेट ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 में चार लोगों को दिया गया, ठीक है। किनको को मिला? तो डॉक्टर आर रवि कन्नन को मिला, ठीक है, जो कि मतलब क्या ऑन्कोलॉजिस्ट है, ध्यान में रखना है। क्या है? तो ये भारत के है, ऑन्कोलॉजिस्ट के, आई थिंक असम के है शायद, असम के तरफ के, ठीक है। इनको मेडिकल क्षेत्र में दिया गया है, ध्यान में रखना है। कौन सा पुरस्कार? तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार, जिसमें से चार में से एक भारतीय है, क्या नाम है इनका? डॉक्टर रवि कन्नन। टैगोर साहित्य पुरस्कार 2023 सुकृता पॉल कुमार को दिया गया है, ध्यान में रखना, सॉल्ट एंड पेपर के लिए दिया गया है, ठीक है, जो कि सिलेक्टेड पोएम्स थे। तो टैगोर साहित्य पुरस्कार किस मिला? सुकृता पॉल कुमार को। गांधी शांति पुरस्कार की बात करेंगे तो 2021 में गीता प्रेस गोरखपुर को दिया, किसे दिया गया है? गीता प्रेस गोरखपुर को दिया। 2020 में किसे दिया गया था? शेख मुजीबुर रहमान जो कि बांग्लादेश के थे उनको दिया गया था, ठीक है। तो 2021 के लिए किसे मिला था? गीता प्रेस गोरखपुर को मिला था। और 2020 के लिए किसे मिला? तो शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश को मिला, ठीक है। अब आते इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार। इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण पुरस्कार की बात करेंगे तो किसे मिला? 2023 के लिए डेनियल बारेनबोइम तथा अली अबू अब्बाद को दिया गया है, ठीक है। क्या थे ये दोनों का दोनों ध्यान में, एक में से एक जो थे ना, हाँ, इसमें से एक जो थे कोई तबला के हर कुछ वादक है, किसी वाद्य यंत्र से संबंधित है। एक जो है इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष का अहिंसक समाधान एवं इजराइल तथा अरब देशों के लोगों को साथ लेने का प्रयास किया। दोनों मतलब इससे नहीं जुड़े हुए। डेनियल बारेनबोइम की बात करेंगे तो कोई वाद्य यंत्र बजाते हैं, अली अबू अब्बाद की बात करेंगे तो ये इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष को समाप्त करना चाहते हैं, ठीक है, इसलिए दिया गया है इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार, ठीक है। तो कुछ पुरस्कार था, आई थिंक याद हो गया, एक बार मैं सबको रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 तो संजीव जी को दिया गया हिंदी में, किसके लिए? मुझे पहचानो के लिए, ठीक है। मैथिली भाषा अगर पूछा जाएगा तो बासुकीनाथ झा जी को दिया गया बोध संकेतन के लिए, अंग्रेजी में नीलम शरण गौर को दिया गया, उर्दू में सादिक नवाब सहर को दिया गया। मैन बुकर पुरस्कार की बात करेंगे तो जेनी एर्पेनबैक को दिया गया जो कि जर्मन है, ठीक है, कैरोस के लिए। अब बुकर पुरस्कार की बात करेंगे पॉल लिंच को दिया गया आयरिश लेखक है प्रॉफिट सॉन्ग के प्रोफेट सॉन्ग के लिए, ठीक है। जेसीबी पुरस्कार की बात पेरुमल मुरुगन के दिया गया है, ठीक है। अब आते हैं सरस्वती सम्मान की बात के प्रभा वर्मा को दिया गया है। व्यास सम्मान 2023 की बात करेंगे पुष्पा भारती को दिया गया यादें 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 के लिए। ज्ञान पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 की बात करेंगे गुलजार साहब को दिया गया है और जगत गुरु राम भद्राचार्य जी को दिया गया संस्कृत के लिए, ठीक है। पेन पिंटर पुरस्कार अरुंधति राय को दिया गया है, ठीक है। बारहमा विश्व हिंदी सम्मान उषा ठाकुर को दिया गया है। ममता जी सागर को विश्व साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। Sahitya Akademi fellowship award Ruskin Bond को मिला है, ठीक है, ध्यान में रखना है। उसके बाद बात करेंगे तो इरास्मस पुरस्कार की बात करें अमिताभ घोष को दिया गया है, ठीक है। और साथ में अगर बात करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस के डॉक्टरेट ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से राष्ट्रपति साहिबा को सम्मानित किया गया है, ठीक है।
ऑन्कोलॉजिस्ट है मेडिकल क्षेत्र में रवि कन्नन साहब, इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है 2023 में, चार में से एक भारतीय। ठीक है 2021 के लिए बात करेंगे तो गांधी शांति पुरस्कार गोरखपुर प्रेस को मिला 2020 के लिए शेख मुजीबुर रहमान को मिला, बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे। ठीक है प्रधान हाँ राष्ट्रपति थे आई थिंक ये। मुजीबुर रहमान है हाँ राष्ट्रपति थे, ठीक है। इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार की बात करेंगे, डेनियल बारेनबोइम को मिला है और अली अबू अब्बाद को मिला है, ठीक है। तो ये सबको आपको ध्यान में रखना है, याद रहेगा।